हालो स्टुडेंट्स तो आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं यूनिक नंबर वन दिसी सरकेज के अंदर इंड़क्टर क्या होता है उसका वोल्टेज और करेंट का रिलेक्शनशिप जो आई इस इकोस टू अपॉन अपॉन एल इंटिरेशन ओफ वी दीती है इसका ड अपॉन देखेंगे और अंध में हम देखेंगे कि जब इंड़क्टर सिरीज में कनेक्टेड हो या पैरलल्स में कनेक्टेड हो तब उसका इक्यूवलेंट इंड़क्टर कितना आता है तो आशा रखता हूं कि आप कॉपी और पैन के साथ तयार होंगे तो वीडियो की लेंगे कि एक वायर ले लेंगे ये जैसे कि वायर ले लिया कॉपर का लेलो या कोई भी मेटल का वायर ले लिया हमने अब ये वायर को अगर आप इस तरीके से अगर आप वाउंड करते हो इस तरीके से अगर आप वाउंड करते हो तो ये चीज जो है इसको हम अब ये inductor की क्या खासियत है तो इसकी खासियत ये है कि ये अपने अंदर electric energy को store करेगा magnetic field के form में तो सबसे पहले हम statement लिख देते हैं कि inductor क्या करता तो it stores the electric या बोलो electrical energy in the form of magnetic field तब ये चीज समझने की कोशिश करेंगे कि inductor कैसे अपने अंदर electric energy store करता है magnetic field के form में तो उसको समझने के लिए हम क्या करेंगे ये inductor है इसको हम connect कर देंगे एक battery के साथ यानि हम ये inductor को दे रहे हैं कुछ potential difference तो हमने inductor को connect कर दिया plus minus ठीक है अब ये inductor में से क्या होगा current flow होना शुरू हो जाएगा तो हम बोलेंगे कि inductor में से current flow होना शुरू हो गया है अब हमें मालूम है faraday slow हम पढ़किया है faraday slow क्या बोलता है कि जब inductor के अंदर से कोई current pass करेगा तब inductor के आसपास magnetic field produce हो जाएगी तो रहा कुछ ऐसा था कि when current will pass from the conductor at that time around the conductor magnetic field is produced जैसे कि यहाँ पे ये conductor के अंदर से कुछ current आई पास हुआ तो इसके आसपास क्या produce हो जाएगा इसके आसपास produce हो जाएगा magnetic field ऐसे magnetic field प्रोड्यूस हो जाएगी तो उसी तरीके से जब ये inductor में से current pass होगा तो इसके आसपास भी magnetic field produce हो जाएगी तो मैं magnetic field ऐसे करके कुछ बना देता हूँ ऐसे कुछ magnetic field produce हो गई ऐसे करके ऐसे कुछ magnetic field उसका direction सब्वोज यह ले लो तो inductor में से जब current pass होता तो magnetic field produce हो जाती और Magnetic Field की वजय से क्या produce होता? Magnetic Flux, तो Magnetic Flux का symbol है, fine. अब यह Magnetic Flux कितना produce होगा? कि जितना आप current बढ़ा होगे, उतना Magnetic Flux produce होगा. तो यह Magnetic Flux किसके proportion में है? Magnetic Flux current I के proportion में है. अब यहाँ पर कितना flux produce होगा? तो यहाँ ते हम suppose कर लेते हैं कि number of turns जो है, suppose N है. तो हर एक number of turns के साथ Magnetic Flux linked है. तो total Magnetic Flux कितना होगा? तो number of turns multiply with 5, यह total flux हो गया. इस डिरेकली proportional to current. अब यह proportionality symbol अगर निकालना है, तो आपको proportionality constant रखना पड़ेगा. तो हम लिखेंगे कि N5 is equals to क्या proportionality constant, जिसको बोलते हैं हम L into I. अब यहाँ पर मैं L को subject बना दूँ, तो ऐसे लिखेंगे L is equals to N5 by I. तो यह L क्या बताता बच्छो? L बताता inductance, किसका inductor का? N क्या बताता number of turns, फाइ क्या बताता? Magnetic Flux, और I क्या current through inductor. अब यह inductance जो है, इसका unit है, Henry, जिसको हम X से represent करते हैं. अब यह inductance क्या है? आपने पढ़ा होगा resistor, अब resistor के अंदर क्या आता? Resistance, यानि resistor की क्या property, resistance की property, resistance की property, क्या use में आती? तो resistance हमेशा current के flow को oppose करता. इसी तरीके से, inductor की क्या property? Inductor की property, inductance. यहाँ पर मैं नाम लिख लेता हूँ, inductance. Inductance property क्या करता? Inductor के अंदर, तो वो भी दो चीज को oppose करेगा. तो पहली चीज यहाँ पर मैं लिख लूँ, पहली चीज वो क्या oppose करेगा? तो it will oppose the direction of current. यह क्या oppose करेगा? Direction of current को oppose करेगा. और दूसरा क्या चीज उपोस करेगा? तो यहाँ पर मैं लिख लूँ, दूसरा यह oppose करेगा. तो यहाँ पर मैं लिख लूँ, दूसरा यह oppose करेगा, कि it will oppose the change in magnitude of current. वो क्या oppose करेगा? Change in magnitude of current. देखते हैं क्या चीज है? Inductance, direction of current को कैसे oppose करेगा? Suppose कर लेते हैं, कि यह हमारा एक inductor है. अब यह inductor में से current flow हो रहा. Suppose कर लो यह direction में current flow हो रहा. इसको बोलेंगे primary current flow हो रहा है inductor में से. अब inductor के अंदर inductance है, तो वो क्या करेगा? Direction of current का oppose करेगा. यह direction में current flow हो रहा. तो inductor क्या बनाएगा? एक induced current बनाएगा यह direction में, जिसको बोलेंगे secondary current. अब ये current क्या करेगा, direction of current का oppose करेगा, ये direction में inductor ने current बना दिया, इसका ये oppose करेगा अब ये current कैसे बनाएगा, तो current बनाने के लिए potential difference चाहिए, तो सबसे पहला पर inductor एक induced EMF बनाएगा यानि अपने आपके अंदर एक battery बना देगा, कैसे इस तरीके से, ये बैटरी क्या करेगी, ये direction में current flow कराएगी, suppose secondary current I-, तो इसका oppose हो चाहिएगा दूसरी तरीके से समझते हैं, ये inductor लिया हमने, अब ये inductor में suppose कर लो current flow हो रहा, ये direction में, यहाँ से current flow हो रहा है तो अब inductor क्या करेगा, inductance है उसमें, inductance क्या करेगा, oppose करेगा किसका, ये flow of current का, oppose कैसे करेगा, कि inductor खुद अपने आप से ही एक induced current बना देगा, वो कौनसी direction में बनाएगा, ये direction में, oppose कर दिया, कैसे, तो सबसे पहले ही induced EMF बनाएगा, बैटरी बनाएगा, तो ये बैटरी कुछ ऐसे बनाएगा, जो current ये direction में flow करा देगी, ये induced EMF बनाया इसमें, ठीक है, तो current का तो oppose ये करता है, अब ये change in magnitude of current का कैसे oppose करता है, तो वो समझने के लिए यहाँ पर में बना दू, जैसे के ये एक मेरा inductor है, अब ये inductor में से suppose कर लेते हैं, constant current flow हो रहा, 4 ampere का, अब 4 ampere का constant current flow होगा, तो कोई problem नहीं है inductor को, लेकिन अगर आपने variable current दिया, यानि di दिया, कैसा variable current, 4 ampere का नहीं है, मैंने current को increase कर दिया, increasing current दे रहे हैं, अगर increasing current दे रहे हैं, तो क्या हो गया, magnitude का change हो गया, अब inductor क्या करेगा, ये इसका भी oppose करेगा, changing magnitude को oppose करेगा, अब current का magnitude बढ़ रहा है, तो इसको oppose करने के लिए, ये इसके opposite direction में current बना देगा, उसके लिए एक induced emf produce कर देगा, अब बुसरी तरीके से समझने कोशिस करें, तो suppose ये एक मेरा inductor है, अब ये inductor में से ये direction में suppose 4 ampere का current flow हो रहा है, तब तो magnitude का change नहीं है, तो कुछ opposite नहीं करेगा inductor लेकिन अगर यहां पर हमने variable current दिया, variable अब कैसा current देंगे, हम decreasing current देंगे, अगर हमने decreasing current दिया, तो ये inductor क्या करेगा, ये decrease current का oppose करेगा, उसको increase करेगा, decrease यानि suppose 3 ampere दे गया तो it decrease हो गया तो उसका oppose करेगा इसको decrease नहीं होने देगा तो कैसे decrease नहीं होने देगा कि उसने की direction में current बनाएगा say 1 ampere का तो 3 plus 1 4 ampere हो गया कैसे बनाएगा तो यहाँ पे एक induced EMF बना देगा that means inductance क्या चीज होती है inductance यह चीज होती है वो एक property होती है किसकी inductor की जो दो चीज को oppose करती पहली तो क्या direction of current को और दूसरी क्या change in magnetic change in magnitude of current को कैसे जो यहाँ पे लिखा है it stores the electric energy in the form of magnetic field अब जो potential और जो यहाँ पे बोल दीजी induced EMF जो बनाता है वो कितना बनाता है यह value आता है V is equals to L di by dt so इतना यह potential difference create करता है so I hope आपको समझ में आ गया होगा inductor क्या चीज होती है ठीक अब हम next topic पे चलते कौन सा तो इसके लिए inductor के लिए क्या याद रखना पड़ेगा आपको दो बाते inductor का unit inductor के अंदर क्या होता है inductance होता है inductance का unit क्या होता है Henry और inductance का equation L is equals to क्या बोट बोल दिया हमने L is equals to N5 by I अच्छो और inductor क्या चीज है जो electrical energy को स्टोर करेगा किसके फॉर्म में magnetic field के फॉर्म में ठीक है अब हम आगे बढ़ते हैं अब हम देखते हैं कौनसा current और voltage के बीच का relationship किसके लिए inductor के लिए तो वो कैसे देखेंगे हमको पता है induced DMF कितना है inductor के अंदर तो लिखेंगे V बराबर L Di by DT अच्छा अब हम current और voltage का relationship चाहिए तो यह Di है इसको sum subject बना देते हैं तो Di is equal to क्या हो जाएगा यह यहाँ पे चला जाएगा 1 upon L आ जाएगा और यह V DT हो जाएगा अब हमको तो current चाहिए Di नहीं चाहिए variable current है total current चाहिए हमको तो हम integration ले लेंगे तो integration Di is equal to दोनों साइड ले लेते हैं 1 upon L V D T अब आपको बता है यहाँ पे क्या है 1 1 Di तो 1 का integration with respect to Di कितना होगा यह होगा i यह फिर small i लिख लो और यह 1 upon L inductance तो constant ही रहेगा integration यह क्या है potential DT तो यह क्या बन गया बच्चो यह बन गया relationship between current and voltage for inductor तो यह equation आपको याद रखना है numerical point of view से ठीक है अब हम दूसरे point पे जाते हैं अब आपको मालूम है कि अगर आपको कोई भी wire में से current pass करो तो कुछ power absorb होता है या फिर power loss होता है तो conductor में से जब हम current pass करेंगे तब conductor कितना power absorb करेगा तो यहां पे लिख लेते हैं power absorbed by conductor अच्छा तो हमको पता है power का equation power is equals to what voltage into current common equation आपको पता होगा यह ठीक है तो power is equals to अब voltage potential difference बोल लो voltage बोलो यह कितना है conductor का तो इसकी जगा पर मैं लिख लेता हूँ l di by dt और multiply किस से किया हुआ है i से तो इसका equation power का क्या बन जाएगा l i di by dt यह किस में आएगा यह आएगा बच्छो watt में power का unit watt होता है अब तीसरी बात करते हैं क्या कि inductor कितनी energy store करेगा electric energy in form of magnetic field तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ energy stored by inductor तो उसके लिए हम क्या करेंगे हमको पता है equation क्या energy का energy बराबर power into time अब यह कैसे आया हमको पता है power is equals to what it is the rate of doing work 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 क्या है one form of energy work का unit joule energy का unit b joule so electric energy लिख लो T electric energy को subject बना दो P by into T वही equation लिखा is equals to power into time अच्छा अब हम छोटे से time interval में कितना inductor ने energy store करी वह ढून देंगे तो छोटे से time interval के लिए inductor ने छोटी सी energy store करी छोटी सी energy के लिए मैं लिख लूँगा d e power into छोटा सा time यानि dt अब हमको तो total energy कितनी store करी वह ढूनना है तो मैं यहां पे लिख लेता हूं यह चीज यहां पे लिख लेता हूं तो total energy के लिए हम integration ले लेंगे तो integration of d e is equals to integration of p into dt अब यहां पे आपको मालूम है 1 d e का integration क्या होता है total energy e अब integration of power कितना low at sob होता इंडेकर में इतना तो यह लिख लेते हैं क्या l into i di by dt यह तो power का था बाकी क्या बचा dt तो multiply with dt यह dt से यह dt cancel कर लेंगे तो energy कितना होगा energy is equals to integration of l i into d i अब यहां पे बढ़ लेते हैं अच्छा अब यह l का constant है तो e is equals to l का constant बहार निकाल लो integration के i into d i खीक है अब यहां पे e is equals to l अब i का integration क्या होगा integration आपको मालूम है integration of x dx का क्या होता है x square by 2 तो यह integration of i d i है तो इतका क्या होगा i square by 2 यहां पे लिख लेते हैं i square by 2 तो इसको हम लिख लेंगे e बराबर यह 2 का आगे ले ले 1 half l i square तो यह क्या हो गया बच्छे हमरा यह हो गया power stored sorry energy stored in the inductor अब हम आखरे point पे discuss करने जा रहे हैं कौन सा point number 4 यहां पे बना दू point number 4 कि जब तो अपने जो inductor है series में connected हो series में connected हो यानि एक inductor यह series में दूसरे एक inductor के साथ connected है और इसको अपन battery के साथ connect कर देते हैं तो यह equation भी याद रखना numerical point of Q से और जब यह parallel में connected हो parallel यानि कैसे यह एक inductor उसका inductance L1 यह दूसरा inductor जिसका inductance L2 और इसको potential difference दे दिया तो इसके लिए क्या answer आता है वही resistance वाला ही 1 upon L equivalent क्या करते थे 1 upon L1 plus 1 upon L2 तो यहाँ तो मैं लिखलो 1 upon L equivalent बराबर LCM ले लेते हैं L2 plus L1 यहाँ आप बोलो cross multiplication divided by L1 L2 तो finally यह reciprocal ले लेते हैं L equivalent चाहिए L equivalent बराबर L1 L2 divided by L1 plus L2 तो यह equation आ गया equivalent inductance का जब यह series में connected हो अब आखरी बात कर लेते हैं कि types of inductor है तो दो ही type है detail में पढ़ना नहीं है एक type है जो हम पढ़ चुके जिसको बोलते हैं हम fixed inductor और दूसरा एक type है जिसको हम बोलते है variable inductor जिसमें ऐसे करके arrow का symbol बना देते हैं तो यही सारी बाते थी inductor के बारे में तो वीडियो को करते हैं यहां पर ही समाथ तो तिल देन, read hard, work hard thank you very much Thank you very much Senhor on it